Hello friends, welcome back to my channel. तो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में बात करने वाले हैं यूट्यूब के एक बहुत ही बिगेस्ट चेंजेस की और बहुत ही इंपॉर्टेंट चेंजेस के बारे में। दोस्तों, इसके बाद सभी यूट्यूबर्स की जो प्रॉब्लम्स है वो काफ़ी हद तक जो है कम हो जाएगी। दोस्तों, अगर आप भी यूट्यूब क्रिएटर हैं और यूट्यूब पर पूरे महीने मेहनत करते हैं तो उसके बाद पेमेंट के लिए आपको एडसेंस का सहारा लेना पड़ता है। तो यहाँ पर इस वीडियो में हम आपकी पेमेंट से रिलेटेड ही आपको एक जानकारी देने वाले हैं। दोस्तों, जब भी हम YouTube के ऊपर पूरे महीने मेहनत कर लेते हैं तो हमें पेमेंट के लिए एडसेंस का सहारा ही लेना पड़ता है, क्योंकि जो हमारी पेमेंट है वो हमारे AdSense account में आती है। तो सबसे पहले हमें AdSense account बनाना पड़ता है, एडसेंस के अंदर रजिस्टर करना पड़ता है, उसके बाद अपनी हमें अकाउंट डिटेल वगैरह वहाँ डालनी पड़ती है। उसके बाद हमारे जो यूट्यूब की पेमेंट है वो एडसेंस के थ्रू होते हुए हमारे अकाउंट तक आती है। ठीक है फ्रेंड्स, ये तो शायद आप सभी जानते होंगे, लेकिन यहाँ पर मैं आपको पहले कुछ चीज़ समझा देता हूँ। दोस्तों, जब हम पूरे महीने यूट्यूब के ऊपर काम करते हैं तो उसकी जो पेमेंट है वो नेक्स्ट मंथ 10 तारीख तक AdSense account में आती है। अब मान लीजिए कि 1 अक्टूबर से लेके अगर आप 31 अक्टूबर तक आपने कुछ काम किया है तो उसकी जो पेमेंट है वो आपके AdSense account में 10 नवंबर को आएगी और वो आपके अकाउंट में आते आते जो आपका बैंक अकाउंट है उसके अंदर आते आते 22 से 26 नवंबर तक का टाइम ले लेगी। अगर गेस्टेड हॉलीडे बीच में पड़ जाएंगे तो शायद एक दो दिन और ज़्यादा हो सकते हैं। ठीक है फ्रेंड्स, अब यहाँ पर हम क्या करते हैं, जब महीना हमारा पूरा हो जाता है तो हम फिर क्या करते हैं, एडसेंस के अंदर लॉगिन करके बार बार ये चेक करते रहते हैं कि हमें कितनी रेवेन्यू जनरेट हुआ, हमें कितनी पेमेंट मिली, कितनी पेमेंट कब हमारे अकाउंट में 10 तारीख को कब मिलेगी, कब आएगी। हम ये बार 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 चेक करते रहते हैं कि कितनी पेमेंट हमें मिलने वाली है, क्योंकि जब हंड्रेड डॉलर होते हैं उसी के बाद ही पेमेंट रिलीज़ होती है ना फ्रेंड्स अपने अकाउंट में। तो यहाँ पर हम चेक करते रहते हैं एडसेंस के अंदर बार बार जा जाके। लेकिन यहाँ पर अब सारे यूट्यूबर्स की जो प्रॉब्लम्स थी वो लगभग कम हो गई है, क्योंकि अब हमें बार बार अपने रेवेन्यू या अपने अकाउंट या अपनी अर्निंग्स को चेक करने के लिए एडसेंस में बार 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 लॉगिन नहीं करना पड़ेगा, क्योंकि ये फीचर्स यूट्यूब ने अब आपको आपके पास में ही दे दिया है। तो फ्रेंड्स, ये फीचर पहले से भी यूट्यूब के अंदर मौजूद था, लेकिन वहाँ पर ना एनालिटिक्स के अंदर हमें सिर्फ हमारी अर्निंग एस्टिमेटेड रेवेन्यू जो है वो वहाँ पर बताया जाता था कि मंथली रेवेन्यू आपका इतना हो गया है, लेकिन हमें एग्जैक्ट अमाउंट कितना हमारे अकाउंट अकाउंट में ट्रांसफ़र होगा वो हमें एडसेंस में ही पता चलता था। तो चलिए फ्रेंड्स, यहाँ पर मैं आपको कुछ दिखा देता हूँ। तो फ्रेंड्स देखिए, यहाँ पर मैं ना आपको अपना यूट्यूब स्टूडियो खोल के दिखा देता हूँ। तो दोस्तों, पहले भी यहाँ पर है ना ये फीचर मिलता था, यहाँ पर एनालिटिक्स के अंदर जब हम जाते थे ना तो यहाँ पर ऊपर देखिए रिवेन्यू का आपको एक ऑप्शन मिलता था। इसके अंदर आप यहाँ पर अपना जो एस्टिमेटेड अमाउंट जो आपने उस महीने के अंदर आपको मिलेगा वो यहाँ पर हमें पता चल जाता था। देखिए जैसे यहाँ पर एस्टिमेटेड आपको दिख रहा है, ठीक है। तो लेकिन अब क्या है फ्रेंड्स, अब आपको यूट्यूब ने एक और यहाँ पर नीचे फीचर दिया है अर्न का, यानी कि आपने कितनी अर्निंग कर ली उस महीने में या उस पीरियड के दौरान। अब जब हम अर्न के ऊपर यहाँ पर देखिए मैंने क्लिक किया तो आपको यहाँ पर दिख रहा होगा कि 143 यहाँ पर आपको दिख रहा है यहाँ पर क्लियर। तो दोस्तों ये चीज़ जो है ये देखने के लिए ना हमें पहले जाना पड़ता था AdSense account के अंदर, और वहीं पर जाकर हमें जो है हमारे अकाउंट की पूरी डिटेल मिलती थी कि हमें जो मंथली जो रिवेन्यू जनरेट हुआ है वो कितना हुआ है। वो 10 तारीख को पता चलता था कि हाँ इतना अमाउंट अब हमारे अकाउंट के अंदर क्रेडिट होगा, ठीक है। तो उसके बाद हम कैलकुलेट कर लेते थे। लेकिन अब हमें एडसेंस के अंदर जाना ही नहीं है। एडसेंस के अंदर सिर्फ आपको तभी जाना है जब आपको कुछ चेंजेस करने हो, तभी जाना है, नहीं तो अब एडसेंस का ज़्यादा काम आपको नहीं पड़ेगा। आपके यूट्यूब स्टूडियो पर ही सारी चीज़ें आपको मिल जाएगी। तो जैसे कि यहाँ पर सारी देखिए रिवेन्यू आपको मिल ही गया है। उसके बाद भी आप यहाँ पर देखिए बहुत सारी चीज़ देख सकते हैं, वॉच पेज की एड्स, शॉर्ट फीड्स, ठीक है, बहुत सारी चीज़ें अब आपको सारी यहीं पे ही मिल जाएगी। अगर आपको यहाँ पे कुछ प्रॉब्लम है तो आप यहाँ पर चैट और सपोर्ट का भी आपको एक ऑप्शन दिया गया है। तो ठीक है फ्रेंड्स, बहुत ही बढ़िया ये चेंजेस आपके लिए और हम सभी के लिए जो है यूट्यूब ने यहाँ पर कर दिया है। हमें बार बार आप अपनी अर्निंग्स चेक करने के लिए हमें एडसेंस पे नहीं जाना पड़ेगा, क्योंकि वो भी एक टेंशन ही होती थी। तो दोस्तों ये चेंजेस बहुत ही काम का है सभी के लिए। तो दोस्तों कैसी लगी आपको इन्फॉर्मेशन प्लीज़ कमेंट करके बताना। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो इसको लाइक करना, शेयर करना और हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना इस तरह की यूट्यूब से जुड़ी हुई अच्छी अच्छी लेटेस्ट इन्फॉर्मेशन के लिए। तो अभी के लिए इतना ही, मिलेंगे फिर से एक नई वीडियो में, तब तक के लिए बाय।